एवरीबॉडी, कंटिन्यू करेंगे आज अपना geography की नेक्स्ट क्लास। अभी तक हमने कवर कर लिया था कि भाई किस तरीके से टाइम जोन वर्क करती है, पूरा कॉन्सेप्ट समझ लिया था, अपनी अर्थ को घुमा घुमा के हमने देख लिया था। आज हम बात करेंगे नेक्स्ट टॉपिक की जो है इंटरनेशनल डेट लाइन। ये टॉपिक वैसे तो पुराना वाला जो टॉपिक है उससे डायरेक्टली कनेक्टेड है, बट मैं अलग से ही इसको पढ़ाना चाह रहा था क्योंकि ये अलग ही टॉपिक है, तो इसलिए अलग से ही पढ़ाना बेटर रहता है, अदरवाइज बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं टाइम जोन्स और ये जब साथ में पढ़ते हैं तो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टॉपिक रहता है। इसलिए मैं आपको लाइव एग्जांपल लेके समझाऊँगा। लाइव एग्जांपल का मतलब क्या होता है कि भाई एक बंदा रखेंगे, उस बंदे को यहाँ से उठा के घुमाते हुए फ्लाइट लेके, मतलब मेरी अर्थ मैं अपनी वापस ले आता हूं, आ जाओ बेटा, ये अर्थ जो है, अब मैं क्या करूँगा, मैं आपको इंटरनेशनल डेट लाइन पढ़ाने वाला हूं। और मैंने आपको पहले भी बताया था कि आप सामने से जब देखते हो तो ये जो जाती है प्राइम मेरिडियन जाती है, डायरेक्टली कंट्रीज कट करते हुए जाती है, और ये बहुत सारी जगह पे इक्वेटर को, ट्रॉपिक कैंसर, कैप्रिकॉर्न को भी कट करती है, वो भी आपने पता है कहां करती है। अब इसके जस्ट पीछे चले जाओ, अगर जस्ट पीछे, तो ये दिखेगा नीला नीला ओशन। ये जो ओशंस दिख रहे हैं इनमें भी कुछ लाइन पास होती हुई जाती है just opposite of prime meridian. ये जो ओशन से पास होती हुई जाती है इसी को बोला जाता है इंटरनेशनल डेट लाइन। अब हमने क्या करना है, अगर कोई बंदा यहाँ से फ्लाइट लेके इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करता हुआ इधर जाता है, या यहाँ से फ्लाइट लेके इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करता हुआ इधर जाता है, तो उसका जो दिन होता है वो या तो आगे हो जाता है या पीछे हो जाता है। वो भी मैंने आपको समझाया था क्यों हो जाता है। आपको याद होगा कि जब हमने ग्लोब को पकड़ के ऐसे खोल दिया था, तो जब प्राइम मेरिडियन से इधर की साइड बढ़ रहे थे तो दिन ऐड होता चला जाता था, घंटा one plus two plus three, और यहाँ तक आते आते बारह घंटे ऐड हो रहे थे। जब आप प्राइम मेरिडियन से पीछे जा रहे थे तो minus one, minus two, minus three करके ट्वेल्व आवर्स आपके सब्ट्रैक्ट हो रहे थे। और ये जो लाइन थी ये अल्टीमेटली एक सिंगल लाइन ही है, मतलब इस सिंगल लाइन के इधर आप देख रहे हो कि भाई जो घंटे हैं वो कम होते चले जा रहे हैं और इधर जो है वो घंटे बढ़ते चले जा रहे हैं, तो प्लस बारह माइनस बारह, तो मतलब यहाँ पे जब प्लस से माइनस, माइनस से प्लस जाओगे तो ऑब्वियसली बात है दिन का चेंज होना बनता है, क्योंकि एक दिन के अंदर चौबीस घंटे ही होते हैं और चौबीस घंटे क्रॉस करते ही नेक्स्ट डे हो जाता है। तो यहाँ पे वही वो चीज है कि दिन से रात और रात से दिन होने वाली जो लाइन है वो लाइन आज हमें समझनी है। इतना हमें क्लियर होना चाहिए कि भाई क्या करने वाले हैं हम, क्या समझने वाले हैं। जब ग्लोब को ऐसे खोला था और जब बंद कर दिया तो प्राइम मेरिडियन के जस्ट पीछे वाली लाइन जो है ये इंटरनेशनल डेट लाइन कहलाती है। क्यों कहलाती है? क्योंकि डेट चेंज हो जाती है इस लाइन को क्रॉस करते ही। अगर इस लाइन के ईस्ट टू वेस्ट जाओगे तो डेट चेंज हो जाएगी और वेस्ट टू ईस्ट जाओगे तो डेट चेंज हो जाएगी। यहाँ पे ध्यान रखना बस आप कि ये जो लाइन है ये ग्लोब के पीछे से आ रही है, तो मैं ऐसे खड़ा हूं ना, तो ये जो लाइन है इस लाइन का जो ईस्ट वेस्ट की बात करोगे तो नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट ये होगा इसका। मैं जैसे खड़ा हूं ये लाइन ऐसी है, आप जैसे खड़े हो ये लाइन वैसी नहीं है, इस चीज को ध्यान रखना। जैसे मैं खड़ा हूं ना ऐसे, ये लाइन ऐसी है भाई, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ऐसी ये लाइन है, ठीक। तो यहां से ईस्ट और ये वेस्ट और ये वेस्ट ये ईस्ट, इस तरीके से ये लाइन क्रॉस होगी भाई। ईस्ट से वेस्ट तो इधर से इधर जाऊँगा और वेस्ट टू ईस्ट तो इधर से इधर जाऊँगा, ठीक। अब समझते हैं एक पॉइंट हमें पकड़ना क्या है। मान लो फॉर एग्जाम्पल, मान लो फॉर एग्जाम्पल ये जो पॉइंट है ये रात का पॉइंट है, मिडनाइट, रात के बारह दिखा रहा है, ठीक है। इस रात के बारह के इधर आओगे और रात के बारह के पीछे जाओगे तो दिन डिफरेंट होंगे, ऑब्वियस सी बात है। इस रात के बारह के पीछे जाते हो तो मान लो मंडे है, और इस रात के बारह के आगे जाते हो तो मान लो ट्यूसडे। ये टॉपिक बहुत ध्यान से समझना क्योंकि ये 99% लोगों के पल्ले नहीं पड़ता, लेकिन उन्होंने मुझसे नहीं पढ़ा होता, और जब मैं पढ़ाऊंगा तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके दिमाग में ना बैठे, वरना वरना क्या कुछ कर थोड़ी लोगे, समझ में आ जाएगा। लेकिन अब इस जीरो डिग्री, ये जो जीरो है मेरा, जीरो क्या मतलब मिडनाइट मान लो, इस बारह बजे के पीछे वाला दिन है मंडे और आगे वाला है ट्यूसडे, ठीक है। आप जो हो, मान लो आप किसी ऐसी कंट्री में हो जो कंट्री यहां है, कलर चेंज कर देता हूं, वो कंट्री यहां है, मान लो आप यहां बैठे हो, ठीक है। आप यहां नौ बजे, ये नौ बज रहा है दिन के बारह, मतलब सुबह के बारह के बाद तीन बजेगा, छह बजेगा, नौ बजेगा। मान लो आप नौ बजे यहां से फ्लाइट लेते हो इस कंट्री से, और आप उड़ते हुए जाते हो और आप इस कंट्री में यहां पे कहीं आके उतर जाते हो। आपने नौ बजे दिन में फ्लाइट ली है और आप फ्लाइट लेते हुए गए हो, लेते हुए लेते हुए गए और यहां कहीं उतरे हो। ये जो बारह था, इस बारह के बाद तीन, छह, नौ ऐसे बज रहा था, तो इस बारह से जब पीछे जाओगे तो ऑब्वियस सी बात है रात के नौ बजेंगे, नौ, दस, ग्यारह, बारह, ये तो रात का बारह है ना, तो इससे तीन घंटे पीछे जाओ तो नौ, और तीन घंटे पीछे जाओ तो छह बज रहा होगा। लेकिन दिन कौन सा हो रहा है यहाँ पे पीछे, मंडे, और आगे क्या दिन हो रहा है, ट्यूसडे। मैंने यहां पे ट्यूसडे, इस कंट्री में जो ट्यूसडे था और नौ बज रहा था, मैंने फ्लाइट पकड़ी और उसके बाद मैं फ्लाइट से उड़ता हुआ यहां पे पहुंच गया, और यहां से उतर के जब मैंने घड़ी देखी तो मैं चौंक गया, तो मैं चौंक गया, मैंने ये देखा कि मैं नौ बजे में पकड़ा, चला था फ्लाइट लेके, तीन घंटे, तीन घंटे, छह घंटे, और उसके बाद फिर से तीन घंटे, मतलब मैं नौ घंटे की फ्लाइट पड़ी है और मैं नौ घंटे की फ्लाइट लेके जब उतरा यहाँ पे, तो मैंने जब घड़ी पे टाइम देखा तो शाम के छह बज रहे थे और दिन जो था वो एक दिन पीछे हो गया मेरा। मैं कहूं यार मैं ट्यूसडे को चला था नौ बजे, नौ घंटे की फ्लाइट लेके मैं उड़ा, बट जिस कंट्री में मैं पहुंचा उस कंट्री में जब मैं घड़ी देखता हूं तो भाई शाम के छह और एक दिन पीछे हो गया, मैं मंडे को पहुंच गया। मतलब अगर मैं कामचोर हूं, वो मैं हूं नहीं, आप में से कोई हो सकता है, अगर कोई कामचोर है और वो कहे कि मैं संडे में ही रहूंगा, तो वो कहेगा मैं एक काम करता हूं, मैं यहां से मंडे को फ्लाइट लेता हूं, मैं यहां से मंडे को फ्लाइट लेता हूं और मैं उड़ जाता हूं, मैं संडे में पहुंचूंगा, वहां पे छुट्टी बिताऊंगा। तो इसका मतलब यहां पे कहीं ना कहीं कोई ऐसी चीज क्रॉस हुई है जिस डेट, जिस लाइन से डेट चेंज हो गई है, जिस लाइन से डेट चेंज हो गई, जिस लाइन से दिन बदल गया है। मंडे जो बेसिकली ट्यूसडे था वो मंडे बन गया, मतलब आप पीछे चले गए, आपने एक दिन गेन कर लिया। कंफ्यूज मत होना, अगर ट्यूसडे का मंडे बन रहा है तो आप दिन गेन कर रहे हो, आपको एक्स्ट्रा दिन मिल गया। बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों को, एग्जाम में ऐसे लिखा हुआ होता है gain a day lose a day. अगर ट्यूसडे का वेंसडे बन जाता तो आप एक दिन लूज कर जाते क्योंकि आपके पास से ट्यूसडे उड़ जाता, आपकी लाइफ से वो दिन चला जाता। बट यहां पे ट्यूसडे का मंडे बना तो you gain a day. Now what you have to decide, you have to understand is कि कब आपके पास एक्स्ट्रा दिन आएगा और कब आपके पास एक्स्ट्रा दिन जाएगा। इतना हमें समझ में आ चुका है कि एक्स्ट्रा दिन आता और जाता है जब हम इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करते हैं। तो अब हम पहले समझेंगे कि डेट लाइन है क्या। यहां पे मैंने कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं, उसके बाद मैं एग्जांपल लेके आपको समझाऊंगा। वो राहुल याद है, शाहरुख खान नहीं, शाहरुख खान का ही नाम होता था ना, हाँ शाहरुख खान नहीं, जो अपनी क्लास स्टार्ट की थी पिछली वाली, पहले वाले दिन मैंने पहली क्लास में मैंने आपको बोला था सेकंड क्लास में कि राहुल था वो यहाँ से आ गया, वही राहुल है। उसकी हम एग्जाम्पल देखेंगे, पहले थोड़ा सा पकड़ लें कि है क्या जो बुकिश लैंग्वेज है, फिर अपनी अपनी देसी लैंग्वेज में आ जाएंगे। यहां पे लिखा है line exactly opposite to Greenwich. Greenwich आप जानते हो, यूके वालों ने कहा था भाई हमारे यहां से ही जाएगी लाइन, उसी को टाइम मानेंगे मेन, और हमने बड़ी सा घंटाघर लगा दिया, उस घंटाघर के हिसाब से अपने घंटे घर मिला लो, सारी कंट्री को उन्होंने बोल दिया है, हमने मैच करा लिया उस हिसाब से, भाई इस हिसाब से चल रहे हैं हम। इंडिया साढ़े पांच पे आया था, मैंने आपको बताया था, मिर्जापुर, मिर्जापुर। इधर आ जाओ, line exactly opposite to Greenwich ये कहलाती है, अपोजिट टू ग्रीनविच मतलब प्राइम मेरिडियन के पीछे जो लाइन है वो इंटरनेशनल डेट लाइन कहलाएगी, ठीक है। Line passes to Pacific Ocean. अच्छा, अब यहां पे बहुत चीज इंपॉर्टेंट ध्यान रखने वाली है कि ये जो लाइन है ये सीधी नहीं है, ये लाइन ये टेढ़ी मेढ़ी करके लेके आए, उसका भी रीजन है। उसका रीजन क्या, अगर ये सीधी लाइन लाते तो कुछ कंट्रीज के बीच में से निकल जाती, अब कुछ कंट्री के बीच में से निकल जाती तो कुछ कंट्री में कुछ आप लोगों जैसे कामचोर लोग होते, आप लोग सब लोग नहीं, कुछ गिने चुने तो हो गई है जो मजबूरी में क्लास देख रहे हो या देखनी है, पैसा दे दिया तो देख ही लेते हैं। अगर ये कंट्री में से लाइन पास होती हुई जाती तो आप सोचो कितना कॉमेडी हो जाती। एक इंसान इधर खड़ा हो जाता और कहता मैं तो अभी एक दिन पीछे जाऊंगा, इधर आ जाता, कहता मैं तो आ गया संडे, अब यहां रहता हूं, फिर मैं इधर चला जाता हूं, मतलब ऐसे का ऐसे ही करता रहता, इधर से उधर ही होता रहता। ये कंट्री में कंफ्यूजन क्रिएट ना हो कि भाई कंट्री के कुछ पोर्शन में अलग दिन है, कुछ पोर्शन में अलग दिन है, ये कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, इसलिए इस लाइन को टेढ़ा मेढ़ा करते हुए पैसिफिक ओशन से निकाला गया है। किसी भी जगह को कट नहीं करता, किसी भी लैंड को कट नहीं करती, ये लाइन टेढ़ी मेढ़ी करके कुछ इस तरीके से जिगजैग बना के इसको निकाला गया। इसी रीजन से इवन आइलैंड से भी कट नहीं करती। रीजन इज दिस ओनली कि एक पर्टिकुलर जगह से अगर आप इसको निकाल दोगे तो वहां पे फिर उसी जगह पे अलग अलग पार्ट्स में जब लाइन पास हो गई तो डेट तो चेंज हो रही है ना, तो प्रॉब्लम हो जाएगी। समझ में आ रहा है? ठीक है, ये सारी चीज वर्चुअल है, ऐसा नहीं कि आप पैसिफिक ओशन में तैरते हुए चले गए, आपने कहा लाइन पकड़ूंगा आज जाके उस लाइन पे लटक जाऊंगा या उस लाइन को निकाल के पतंग बांध के उड़ा दूंगा, ऐसा कुछ नहीं, वो लाइन एग्जिस्ट ही नहीं करती। All these things are imaginary just for the sake of calculations, ध्यान रखना इस चीज को। ठीक, next point, the international date line which is drawn at 180 degree longitude, आप जानते हो अच्छे से लॉन्गिट्यूड ही है, is pass through Arctic Ocean, Bering Strait, Pacific Ocean, Antarctica, Fiji, Tonga, सब आइलैंड्स के इधर उधर से घूमता फिरता ये निकल जाता है, लेकिन किसी भी जगह को कट नहीं करता है। ये एकदम क्लियर है, इमेजिनरी लाइन है और ये जिगजैग है, स्ट्रेट नहीं है, मैंने आपको समझा दिया है। आईडीटी अगर किसी जगह को क्रॉस कर देती, अगर ये स्टेट बना देते तो ऑब्वियसली बात है उस पर्टिकुलर जगह पे दो अलग अलग पॉइंट पे डेट चेंज हो जाती, इसलिए इसको टेढ़ा मेढ़ा बनाया गया है। ठीक है, अब आ जाओ मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट को, उसके बाद उसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझेंगे राहुल को फ्लाइट पकड़ा के। ठीक है, जैसे मैं पढ़ा रहा हूं आपको वैसे ही समझना है, वैसे ही याद रहेगा, परमानेंट याद रहेगा। बुक के चक्कर में पढ़ना ही नहीं है। मन चाहे अगर, जब मैं मैप ऐप समझाऊंगा आपको, मन चाहे आपको तो आप एटलस खरीदना, कोई भी कोई भी खरीदना। लोग कहते हैं ये वाली खरीदो, वो वाली खरीदो, अरे कोई भी खरीदो यार, मैप तो मैप है ना यार, है जिसको समझ में आ गया उसको समझ में आया था। मेरे पास तो मेरी अर्थ है, मैं तो इसी से समझाऊंगा आपको। अब आपको जो मन चाहे वो खरीद लो, सीधी सी बात है। तो जैसे मैं बोलता जाऊं वैसे ही करते जाना।
ठीक है, एक अपने बढ़िया से नाम की बुक आती जियो चैंग लॉन्ग, वो चाहो तो खरीद लो अगर मन है तो, मन है तो खरीद लो, इजी रहता है वो बुक, बुक के से काफी क्वेश्चन एक्चुअली छपे हुए आ जाते हैं। तो अगर आप चाहो तो लैंग्वेज पॉइंट ऑफ व्यू से, वैसे तो मैं उसी को रेफर करके समझा रहा हूँ आपको सारी चीजें, जो मेन कॉन्सेप्ट है वो वहीं से उठाया हुआ है, पढ़ाने का तरीका मेरा अपना है, वर्ड्स वहाँ से है, जुबान मेरी है, भावनाएँ आपकी हैं, सब जुड़ जाएँगे तो हो गया सिलेक्शन। आ जाओ। Person travelling from east of international date line, अभी अपने कान एकदम खड़ी कर लेना हाथी के जैसे, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट समझाने वाला हूँ जहाँ पे कंफ्यूजन आता है। Person travelling from east of international date line on Wednesday, Wednesday को एक बंदा इंटरनेशनल डेट लाइन के ईस्ट से फ्लाइट पकड़ता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, मेरे हिसाब से चलेगी इंटरनेशनल डेट लाइन, मैं जैसे खड़ा हूँ, मैं हूँ इंटरनेशनल डेट लाइन, मेरा ईस्ट क्या है, ये नॉर्थ साउथ ईस्ट। अगर यहाँ से कोई बंदा फ्लाइट लेता है और ऐसे उड़ता हुआ मुझे क्रॉस करता हुआ इधर आता है, मुझे क्रॉस करना इंपॉर्टेंट है, बिना क्रॉस करे डेट चेंज नहीं होगी। अगर वो वेडनेसडे को फ्लाइट लेता है और क्रॉस करता हुआ आता है और वो इंटरनेशनल डेट क्रॉस करके यहाँ पहुँचता है तो वो थर्सडे को पहुंचेगा। अगर इंटरनेशनल डेट लाइन के ईस्ट से वेस्ट जाओगे तो आप वेडनेसडे से थर्सडे हो गए, तो आपने दिन गेन किया या लूज किया? सर एक दिन हमने लूज कर दिया क्योंकि वेडनेसडे मेरा थर्सडे बन गया। अगर ईस्ट से वेस्ट जाओगे, very important point which you have to remember, if you are travelling from इधर गया ईस्ट, ये व्हाइट हो गया, if you are travelling from east to west you will lose a day, and if you are travelling from west to east, इधर से इधर आते तो एक दिन गेन कर जाते, तो आप एक दिन गेन कर जाते। अगर इधर थर्सडे को ट्रेवल करते फ्लाइट लेके और इधर पहुँचते तो वेडनेसडे हो जाता। ईस्ट टू वेस्ट गेन नहीं, lose, west to east gain, बिल्कुल सर गेन। समझ में आ गया? अब पढ़ेंगे हम बढ़िया सा शानदार सा एग्जाम्पल। उस एग्जाम्पल में हमारे तीन कैरेक्टर हैं, एक है राहुल, एक है उसकी माताश्री और एक है उसकी बीवी श्री, बीवी श्री मतलब उसकी वाइफ। ये तीन लोग हैं। अब राहुल जो है, राहुल जो है वो रहता है यूएस में, द यूएसए, द यूएसए। ये उसकी जो माताश्री है वो रहती ग्रीनविच में, यूके, लंदन। उसकी जो वाइफ है, उसकी जो वाइफ है वो रहती है जापान में। मान लो जापान गया होगा कभी, उसको अच्छी लग गई होगी कोई, उसने कहा कि भाई मैं जब यहीं जापानी बीवी बनाऊँगा अपनी, है, और उनकी बढ़िया से बॉन्डिंग अच्छी हो गई। तो अब सिस्टम ये है कि राहुल है, राहुल की एक वाइफ है, वो जापानी है, और राहुल जो है वो यूएस में नौकरी कर रहा है, और एक्चुअल में उसकी जो मदर है वो यूके, मतलब राहुल जो है वो यूके का ही एक बंदा है, है तो नाम से वो इंडियन। मान लो राहुल, आ, राहुल जॉब्स उसका नाम है, राहुल जॉब्स, जॉब कर रहा है राहुल जॉब, <laughs> ऐसा उसका नाम है। अब हमें इसका सिस्टम समझना है। ये जो राहुल जॉब है उसका नाम है राहुल जॉब। ये राहुल जॉब है, ये क्या करने वाला है, बहुत ध्यान से समझना। ये राहुल जॉब जो है ये क्या करने वाला है, ये कहीं यहाँ से फ्लाइट पकड़ के ऐसे पीछे से इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करता हुआ इधर कहीं उतरेगा जापान में। ये यूएस से जापान जाएगा, इंटरनेशनल डेट लाइन को क्रॉस करेगा, इधर से इधर जा रहा है, मतलब basically what he is doing is that north south east west, east से वेस्ट क्रॉस करता हुआ जा रहा है, ये इंटरनेशनल डेट लाइन को क्रॉस करता हुआ वेस्ट जा रहा है। तो आप पहली चीज तो मुझे ये बता दो कि ये दिन गेन कर रहा होगा या लूज कर रहा होगा। सर ये दिन लूज कर रहा होगा, जिस दिन यहां से चलेगा उसके अगले दिन यहां पहुंचेगा, ये क्लियर है क्योंकि इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस हो रही है। अब हम इसको और स्पेसिफिक टाइम जोन के साथ मिक्स करके समझेंगे। अब आप मेरी बात को समझना, राहुल जो है बहुत ध्यान से समझना, कुछ नोट नहीं करना यार। देखो भाई ये कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स हैं और ये कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक्स अगर आप नहीं समझोगे तो मैं बता रहा हूं ये बहुत लोगों को समझ में नहीं आते हैं, ठीक। राहुल जो है ये यूएसए से फ्लाइट ले रहा है जापान तक की, और यूएसए से जापान जाने में, यूएसए से जापान जाने की अगर हम बात करें तो जापान जो है वो बेसिकली यूएसए से 9 घंटे दूर है। 9 आवर्स की फ्लाइट है इसकी, तो 9 आवर में दिन चेंज होना मतलब इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस होगी। तो ये यूएसए से फ्लाइट लेके उड़ा, कितने बजे उड़ा, लेट्स अंडरस्टैंड दैट। इसकी जो फ्लाइट है वो सुबह 8 बजे है। एग्जांपल से क्यों समझा रहा हूं, इससे आपको याद हो जाए परमानेंट लाइफ लॉन्ग। सुबह 8 बजे इसकी फ्लाइट है, ट्यूसडे को ये फ्लाइट लेगा राहुल, कहां से? यूएसए से। उस दिन जो डेट है यूएसए में वो 20 अक्टूबर है, कोई भी डेट मान लेते हैं, अक्टूबर मानने में क्या जा रहा है। ट्वेंटी अक्टूबर उसका जो डेट है जिस दिन वो फ्लाइट पकड़ेगा, ट्यूसडे उस दिन दिन है, और टाइम जोन भी हम देखेंगे, टाइम का भी बात करेंगे, तो सुबह का 8 बजे उसकी फ्लाइट है। ये जो यूएसए है ये अगर हम यूके से बात करें तो 10 घंटे पीछे है, 10 hours behind the Greenwich time, जो अपना मेन टाइम होता है, ठीक है। इसके बाद राहुल ट्यूसडे को फ्लाइट पकड़ेगा, सुबह 8 बजे फ्लाइट लेगा, और राहुल जो है बेसिकली 9 घंटे की फ्लाइट लेगा, 9 घंटे की फ्लाइट लेके वो पहुंचेगा जापान। राहुल जो है जिस जगह पे है वो जो मेन ग्रीनविच है वहां से बेसिकली 10 घंटे पीछे है, ठीक है। राहुल की जो मम्मी जी है, राहुल की जो माताश्री है, राहुल की जो मदर है, वो बेसिकली ग्रीनविच में बैठी हुई हैं। राहुल जितने बजे फ्लाइट ले रहा होगा, कितने बजे फ्लाइट ले रहा होगा बेटा? सुबह 8 बजे सर फ्लाइट लेगा ट्यूसडे को। उसकी जो मदर है वो ग्रीनविच यूके में बैठी है, और वो यूके, वो ग्रीनविच राहुल की जगह से 10 घंटे आगे है, तो ग्रीनविच में क्या टाइम बज रहा होगा उसके घंटे में, ग्रीनविच में सर अगर वहां 8 बज रहा है, 10 घंटे अगर मैं जोड़ता हूं, 10 घंटे अगर मैं जोड़ता हूं तो मैं कह दूंगा कि वहां पे 6 बज रहा होगा सर। दिन सेम होगा? बिल्कुल सर सेम होगा, अभी लाइन थोड़ी क्रॉस हुई है, दिन तो सेम ही होगा। इसका मतलब यहां पे ट्यूसडे था, अगर सुबह 8 बजे वो फ्लाइट लेने गया तो मम्मी को उसने फोन किया, मम्मी मैं फ्लाइट ले रहा हूं, मम्मी कहेंगे बेटा यहाँ पे 6 बज रहा है शाम का और दिन हो रहा है ट्यूसडे, तू फ्लाइट ले ले।
ऐसा होगा। इसकी मम्मी जो है वो कहेंगी कि 20 अक्टूबर ही डेट है मेरे यहाँ पे बेटा, दिन ट्यूसडे है और टाइम 6 बज रहा है, मैं एकदम सही हूँ, बस खाना रख लेना वहाँ से जब निकलो। मम्मी तो ऐसी करती है। तो इसकी मम्मी ने इसको बोल दिया बेटा खाना लेके ट्यूसडे को निकलना, यहाँ भी ट्यूसडे ही है, बढ़िया अचार वचार रख लियो अपना। और राहुल जॉब है बट नाम राहुल है तो खाएगा वो अचार, ठीक है। राहुल जा कहाँ रहा है? वाइफ के पास, गर्लफ्रेंड मान लो, कोई दिक्कत नहीं है। राहुल जा रहा है, आजकल कोई इश्यू थोड़ी है, तो सब वाइफ बीवी सब एक ही चीज है, बॉयफ्रेंड हस्बैंड सब बराबर है, कोई दिक्कत थोड़ी, इंडिया एडवांस हो गया, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। बस बॉन्डिंग अच्छी होनी चाहिए, एक दूसरे के साथ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, सब बढ़िया है, कोई इशू नहीं, सपोर्ट होना चाहिए। 9 घंटे की फ्लाइट लेके जाएगा, ईस्ट टू वेस्ट जाएगा जापान। राहुल ने फ्लाइट लेते टाइम सुबह मां को भी फोन किया, राहुल फ्लाइट लेते टाइम वाइफ को भी फोन करेगा, इंपॉर्टेंट है दोनों उसकी लाइफ में। राहुल ने फोन किया वाइफ को और पूछा एक चीज बताओ, वहाँ क्या टाइम हो रहा है? अब आप एक चीज मुझे बताओ, जापान जो है वो ग्रीनविच से 9 घंटे आगे है। जापान का जो टाइम है वो ग्रीनविच के टाइम से 9 आवर्स आगे है। तो अब आप मुझे बताओ जापान में क्या टाइम हो रहा होगा? सर ग्रीनविच में टाइम हो रहा था रात, अ, शाम के 6। जापान जो है वो ग्रीनविच के टाइम से 9 घंटे आगे की घड़ी लगा के चल रहा है। तो ग्रीनविच में अगर 6 बज रहा है तो 9 घंटे जोड़ू अगर मैं 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3, मतलब वहाँ सुबह के 3 बज रहे होंगे। तो उसकी वाइफ कहती है अगली बार फोन मत कर दियो, इतनी सुबह सुबह है, तू फ्लाइट ले रहा है और ले ले, वहाँ उतर जा तो बता दियो। सुबह 3 बजे फोन कर देता है राहुल, और मतलब वहाँ 3 बज रहा है ना जापान में, और वो सुबह 8 बजे फ्लाइट ले रहा है, तो, तो बेचारा करेगा ना फोन। तो वो कहती है कि फोन मत करना अगली बार से, यहाँ बहुत सुबह हो रही है, मैं अभी उठ नहीं पाऊँगी इतनी जल्दी, तू आ जा फिर मेरे को फोन कर दियो उतर के। तो वहाँ पे जापान में इस समय सुबह के 3 बज रहे हैं। अच्छा अब आप मुझे एक चीज बताओ, जापान में दिन कौन सा हो रहा होगा सर? जापान तो डेट लाइन के इधर पड़ गया ना, दिन तो अलग हो रहा होगा ना, जापान तो इधर पड़ गया ना। और जापान छोड़ो डेट लाइन को, अभी तो फ्लाइट ली नहीं उसने। सुबह के 3 कब के बजेंगे? सुबह के 3 तो वेडनेसडे के ही बजेंगे ना, क्योंकि यहाँ तो शाम के 6 बज रहे थे। कहाँ पे? ग्रीनविच पे। कौन सा दिन था? ट्यूसडे। तो शाम के 6 बजे से 9 घंटे आगे जाओगे तो अगले दिन ही तो पहुँच जाओगे सुबह के 3 बजे। तो यहाँ पे वेडनेसडे हो रहा है भाई, तो वेडनेसडे सुबह 3 बज रहा है, डेट 21 अक्टूबर। अब अपना जो बेसिक सिनेरियो है वो ये है, ये है राहुल की घड़ी सुबह 8 बजे 20 अक्टूबर ट्यूसडे। ये उसकी मम्मी की घड़ी सबसे बड़ी, शाम के 6 बजे ग्रीनविच 20 अक्टूबर ट्यूसडे। ये है उसकी वाइफ की घड़ी, दोनों की सेम है घड़ी, येलो येलो। यहाँ पे सुबह के 3 वेडनेसडे 21 अक्टूबर जापान। ये हमारे पास 3 घड़ी है। अब ये फ्लाइट पे बैठ गया, ये उड़ा 8 बजे छह बजे क्रॉस करते हुए, पीछे से क्रॉस करता हुआ जाएगा, आगे से नहीं कर रहा, इधर से इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करता हुआ, ईस्ट से क्रॉस करता हुआ वेस्ट पहुँचने वाला है, ईस्ट से वेस्ट पहुँचने वाला है। ट्यूसडे को चला था, वह ऑलरेडी वेडनेसडे था उस टाइम पे, बहुत ध्यान से बात को समझना, वह ऑलरेडी वेडनेसडे था जब उसने फ्लाइट ली थी, ठीक है। आ जाओ, अब वो फ्लाइट लेके जापान में उतरता है, ये टाइम क्रॉस होते हैं, यहाँ से फ्लाइट लेके यूएस से इंटरनेशनल डेट लाइन क्रॉस करते हुए यहाँ पे उतर जाता है, ठीक है। नौ घंटे की फ्लाइट के बाद जब वो जापान में उतरता है, नौ घंटे की फ्लाइट के बाद, तो हर किसी टाइम पे नौ घंटा ऐड होगा, क्योंकि नौ घंटे की पूरी फ्लाइट कवर की है उसने। अगर हम यूएसए की बात करें, नौ घंटे की फ्लाइट के बाद जापान पहुँच गया, यूएसए में सुबह आठ बजे वो निकला था, आठ में अगर नौ घंटे की फ्लाइट का टाइम ऐड करोगे तो के पांच बज रहे होंगे। दिन क्या हो रहा होगा सर? सेम दिन हो रहा होगा, नौ घंटे की फ्लाइट है। अगर हम यूएसए की बात कर रहे हैं, क्योंकि वो फ्लाइट लेके आप जापान में उतर गया, लेकिन अभी वो यूएसए फोन करके पता कर रहा है क्या टाइम हो रहा है। तो वहाँ से एक बंदे ने बताया कि बेटा यहाँ से तू निकला था सुबह आठ बजे, नौ घंटे की फ्लाइट ली, तो बेवकूफ कितना टाइम होगा तू खुद बता दे। तो कहेगा आठ में नौ ऐड करो तो सर पांच बज जाते हैं शाम के, तो शाम के पांच और दिन बता ट्यूसडे, डेट क्या होगी? सेम ही तो होगी, बीस अक्टूबर। बहुत ध्यान से समझना, एक बार और देख लेना, पल्ले नहीं पड़ता इसलिए एग्जाम्पल बनाया मैंने। अगर ग्रीनविच में वो मम्मी को बताता मम्मी मैं पहुँच गया, मम्मी मैं पहुँच गया, टाइम बता दो। मम्मी कहती बेटा यहाँ पे तू बता दे टाइम क्या हो रहा, तूने फोन किया था फ्लाइट लेते टाइम, तो यहाँ कितना बज रहा था मैं तेरे को बताया था ना। तो उसने कहा हाँ मम्मी आपने बताया था, डांट क्यों रही हो, छह बजे था, तो अभी तेरे को पता नहीं टाइम कितना हो रहा होगा। तो इसने कहा हाँ छह मैं नौ ऐड करूँगा, नाइन नौ की फ्लाइट है तो बारह और तीन बज रहा होगा मम्मी। तो इसने कहा बेटा ऐसा फोन रख दे, सुबह के तीन बज रहे हैं, डिस्टर्ब मत कर, डांट पड़ गई उसे यहाँ भी। तो इसने कहा कि ठीक है, दिन बताओ कितना हो रहा होगा ग्रीनविच में, सुबह के तीन कब के बजते, नेक्स्ट डे के बजते हैं ना। तो फ्लाइट लेके जब वो उतरा है तो बेटा यूएस में तो अभी भी ट्यूसडे है, लेकिन यूके में वेंसडे हो गया है, तीन बज गया है, ठीक है। डेट इक्कीस अक्टूबर, दिन चेंज तो date change, clear sir. Next question आते हैं, इसलिए इतना मगज मार रहा हूँ यहाँ पे मैं। ये पूछते हैं और कॉन्सेप्ट ऊपर से निकलता है, 99% लोग आंसर नहीं कर पाते इसका, क्योंकि ये समझ में नहीं आता कहाँ पे क्या कैसे क्यों हो गया। मैं समझा रहा हूँ तो इसे समझना। अगर जापान में जब वो उतरा है, जापान में उस टाइम कितना बज रहा था जब उसने अपनी वाइफ को पूछा था फ्लाइट लेते टाइम? तीन बजे, डांट पड़ी थी ना उसको, सुबह सुबह तीन बज रहा था उस समय, डेट लेकिन इक्कीस अक्टूबर ही थी। तो जब वो नौ घंटे की फ्लाइट लेके आएगा तो तीन प्लस नौ कितना हो जाता है सर? बारह, दोपहर के बारह बज रहे होंगे। दिन क्या है? वेंसडे। डेट क्या है? ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर। तो डेट भी बदली क्योंकि वो तो ट्रैवल करके आया, दिन भी बदला, ट्यूसडे को चला था, वेंसडे को पहुँचा, दिन लूज कर गया वो अपना, एक दिन लूज कर गया, बारह बजे पहुँचा। समझ में आ गया किस समय कौन चलेगा कैसे पहुंचेगा, एकदम क्लियर है, बिल्कुल समझ में आ चुकी होगी चीज। ईस्ट टू वेस्ट गया है इसलिए वो लूज करा है। अगर उल्टा जाता ना फ्लाइट लेके तो वो गेन कर जाता है। इसको उल्टा कर दो एकदम रिवर्स, ऐसे ही तो जाएगा, इतने बजे फ्लाइट लेता है ऐसे करके कर दो, वहाँ उतने बजे पहुंचेगा, सेम एकदम रिवर्स, दिन भी गेन कर जाएगा वो। उसका जो यहाँ पे वेंसडे दिख रहा है वो ट्यूसडे बन जाएगा, जो इक्कीस दिख रहा है वो बीस बन जाएगा। समझ में आ गया कॉन्सेप्ट?
इंटरनेशनल डेट लाइन का यही कॉन्सेप्ट है। When you will cross the international date line from east to west, you will lose a day and will get back from west to east, you will gain a day. Gain मतलब आप एक दिन पीछे चले जाओगे, लूज मतलब आप एक दिन आगे चले जाओगे। इंटरनेशनल डेट लाइन टेढ़ी मेढ़ी है, किसी से भी पास होगी तो वो आदमी वहां पे कंफ्यूज हो जाएगा, उस जगह पे इधर या उधर किधर जाऊं। समझ में आ गया? क्लियर? यहां हमारा टाइम जोन और इंटरनेशनल डेट लाइन का कॉन्सेप्ट खत्म होता है। एक छोटा सा पॉइंट यहां पे लिखा है मैंने, एएम और पीएम, आपको समझ में आ गया होगा एएम पीएम क्या होता है, एंटी मेरिडियन, पोस्ट मेरिडियन, कौन से मेरिडियन, यू ऑलरेडी नो। उसी तरीके से होता है कि इधर वाला टाइम, पहले का टाइम जो पॉजिटिव टाइम है वहां पे आप एएम मानते हो, जो नेगेटिव टाइम है उसको आप पीएम मान के कंसीडर करते हो, इसीलिए आप एएम और पीएम लिखते हो। समझ में आ गया होगा। तो बाकी मैं नोट्स इकट्ठे आपको पिछली बारी और इस क्लास के कंबाइन करके दूंगा, क्योंकि वो दोनों एक ही टॉपिक के साथ आते हैं, बट अलग अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, इसलिए मैंने अलग समझाया है। ठीक, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Geography पढ़ाने में मुझे ही मजा आ रहा है, क्योंकि हमेशा से ही मजा आता है, बट, uh, आपको भी मजा आना चाहिए, मेन पॉइंट ये। तो खुश रहो, मस्त रहो, पढ़ते रहो, क्वेश्चन गलत नहीं होने दूंगा, इसकी गारंटी मेरी है। Thank you.
Have you ever tried thinking why you are not able to qualify different examination? That is engineering services, GATE और state services. कभी सोचा है क्यों सिलेक्शन नहीं होता है? Let me tell you, let me give you the basic introduction कि होता क्यों नहीं है। Let me explain you the things. The reason is that because these examination need a perfect analysis. Analysis means you should know everything. So here in Catalyst Group, in my classes, where I'll give you the analysis of the exam, I'll give you the theory lectures, I'll give you the question lectures. What we'll do, we'll complete each and every question in the class. Previous year से उठा के expected questions तक सब कुछ हम क्लास में कर लेंगे। जितने भी हमारे पास ऑनलाइन कोर्सेज हैं, चाहे IAS के लिए हैं, चाहे गेट के लिए, चाहे SSC के लिए, और जो भी फैकल्टीज हैं, सारे फैकल्टीज गेट और IAS टॉपर्स हैं। अगर आप catalyst group ज्वाइन करते हो तो लेट मी टेल यू कि आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे। लेट्स सी दैट. पहली चीज आपको मिलेगी कि आपको एक्सपर्ट गाइडेंस मिलेगा, जितना भी फैकल्टीज का लाइव सेशंस मिलेंगे जहां पे आप फैकल्टी से अपने डाउट क्लियर कर सकते हो, फोन पे, व्हाट्सएप पे, आमने सामने बैठ के। सब फैकल्टीज के लिए आपके पास अपॉइंटमेंट होगा, आप उनसे डायरेक्ट डिस्कशन कर सकते हो। साथ में हम आपको नोट्स देंगे जो हमारे स्पेशल Mind-maps की फॉर्म में नोट्स होते हैं, जिसमें आपको याद करना इजी रहेगा। कुछ Motivational सेशंस होंगे, प्रोग्रेस एनालिसिस होंगी, नोट्स होंगे, हम अपना स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करेंगे, बुक्स आपको प्रोवाइड की जाएंगी, आपको A to Z each and everything provide किया जाएगा। हर कोर्स में हमारे पास मिनिमम से मिनिमम 1000 लेकर 2000 लेक्चर्स हैं, depending upon the course which you are taking. अलग-अलग हमारे पास कोर्सेज हैं, डिफरेंट कोर्सेज हैं जो आप कंबाइन करके भी ले सकते हो। तो everything we have for you. तो I welcome you all to the Catalyst Group. Visit the link below, call us for admissions. Our new version 1.1 is already launched and admissions are open under all our courses. Thank you.